दोस्तों नमस्कार, मैं अमरेंद्र कुमार सिंह और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल meri pathshala. इस चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, निष्ठा के इस मॉड्यूल नंबर तेरह विद्यालय नेतृत्व संकल्पना और अनुप्रयोग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इसमें एक गतिविधि पाँच दी गई है, निष्क्रिय एवं सक्रिय अधिगम। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कौन सा अधिगम निष्क्रिय है और कौन सा अधिगम सक्रिय है। गतिविधि पाँच को चलिए शुरू करते हैं। इसमें आपको नीचे दिए गए कथन को निष्क्रिय और सक्रिय वाक्य में वर्गीकृत करें। इसमें आपके दो ऑप्शन दिए जाएंगे जिसमें से कोई एक सही होगा। जैसा कि यहाँ पर दिया गया है, पहले प्रश्न में समीक्षात्मक विचार कौशलों के माध्यम से शिक्षण अधिगम व्यक्तिगत व सामाजिक अनुभवों के साझा संदर्भों में ज्ञान को अर्जित किया जाता है। यह बिल्कुल ही सक्रिय अधिगम है। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सामाजिक वास्तविकताओं, शिक्षार्थी और अधिगम प्रक्रिया के बारे में छात्रों की मान्यताओं का निराकरण करने के लिए कोई स्थान नहीं होता है। यह निष्क्रिय अधिगम है, यानी कि सामाजिक वास्तविकताओं, शिक्षार्थी और अधिगम प्रक्रिया के बारे में छात्रों की मान्यताओं का निराकरण करने के लिए स्थान होना चाहिए। अगला प्रश्न है कि रट्टा प्रणाली को हतोत्साहित करना, शिक्षण अधिगम को एक आनंददायी और सहभागी गतिविधि बनाना, बाल केंद्रित क्रियाकलाप आधारित सहभागी अधिगम अनुभव जैसे नाटक, प्रोजेक्ट, विचार विमर्श, संवाद, अवलोकन, भ्रमण आदि को सुनियोजित करना और सृजनात्मक कार्यों के साथ शिक्षण अधिगम को एकीकृत करना। यह है सक्रिय अधिगम। अगला प्रश्न, अध्यापक उन सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक संदर्भों को समझते हैं जिनमें शिक्षार्थी पलते व विकसित होते हैं। वे शिक्षार्थियों को सैद्धांतिक जानकारी के साथ साथ जीवन की वास्तविक स्थितियों से भी परिचित कराते हैं। यह सक्रिय अधिगम है। अगला प्रश्न, शिक्षार्थियों को समाज में अपनी स्थिति और अपनी मान्यताओं का पता लगाने और परखने के लिए कक्षा शिक्षण अधिगम प्रक्रियाओं में स्थान दिया जाता है। यह है सक्रिय अधिगम। अगला प्रश्न है, रट्टा प्रणाली को प्रोत्साहित करना निष्क्रिय अधिगम है। रट्टा प्रणाली को प्रोत्साहित नहीं किया जाना चाहिए। चिंतन मनन और स्व अध्ययन के कम अवसर, ये है निष्क्रिय अधिगम, यानी कि बच्चों में चिंतन मनन और स्व अध्ययन के भी अवसर प्रदान किए जाने चाहिए।
अगला प्रश्न है, सामाजिक पुनर्निर्माण के लिए जीवन के लोकतांत्रिक तरीकों, समानता, न्याय, स्वतंत्रता, बंधुत्व, धर्मनिरपेक्षता एवं उत्साह को बढ़ावा देना, यह है आपका सक्रिय अधिगम। अगला प्रश्न है, शिक्षार्थियों को दल में काम करने, एक दूसरे के साथ बातचीत करने और विभिन्न तरह के विषयों जैसे क्षेत्रों पर प्रोजेक्ट करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। सामूहिक प्रस्तुतियों को प्रोत्साहित किया जाता है। ये है सक्रिय अधिगम। मूल्य आधारित शिक्षा की ओर न ले जाना, यह है निष्क्रिय अधिगम, यानी कि मूल्य आधारित शिक्षा को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। शिक्षार्थी दिए गए कार्यों, कक्षा में होने वाली परीक्षाओं, क्षेत्र कार्यों एवं शिक्षण अभ्यासों पर व्यक्तिगत रूप से कार्य करते हैं। यह आपका निष्क्रिय अधिगम है। अगला प्रश्न है कि शिक्षार्थियों की विषय ज्ञान की अवधारणा को जानने के लिए कोई स्थान नहीं होता है। यह निष्क्रिय अधिगम है। अध्यापक बच्चों एवं अधिगम से जुड़े सामान्य सिद्धांतों को ही शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में प्रयोग में लाते हैं। यह निष्क्रिय अधिगम है। ज्ञानात्मक अवधारणाओं को परखने, जानने एवं चुनौती देने हेतु पर्याप्त अवसर होना चाहिए। सक्रिय अधिगम। शिक्षार्थी के लिए ज्ञान को बाहरी एवं ऐसा माना जाता है जिसे प्राप्त किया जाना चाहिए। यह निष्क्रिय अधिगम है। अगला प्रश्न है कि शिक्षक शिक्षार्थियों को गहन विचार विमर्श और चिंतन संलग्न रखते हैं। शिक्षार्थियों को स्वाध्ययन और समीक्षात्मक विचार कौशलों के विकास के लिए मुद्दों को समझने एवं पहचानने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। शिक्षार्थी अपने द्वारा किए गए अवलोकन, स्वचिंतन जिसमें विवादों का भी उल्लेख हो, इन सभी विषयों पर चिंतन युक्त लेख लिखते हैं। यह है सक्रिय अधिगम। दोस्तों, हमने सभी प्रश्नों के उत्तर दे दिए हैं। आइए जानते हैं कि स्कोर क्या है। Score, your score is sixteen by sixteen, यानी कि सोलह के सोलह जवाब सही हो गए हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम लाते रहेंगे आपके लिए इसी प्रकार के नए नए और महत्वपूर्ण वीडियो। फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं दीजिए इजाज़त। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।